narayan narayan. हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें। narayan narayan.
Narayan Narayan का उद्घोष जहाँ, राम राम मधुर धुन वहाँ।
हाँ, निंदा में असल में होता क्या है वो जरा ध्यान से आपको देखना है। शास्त्रों की बातें बेहद सीधी सरल भाषा में आप तक पहुंचा रहे हैं। कई सारे प्रश्नों के उत्तर इसके माध्यम से आपको अपने आप मिल जाएंगे और कई सारी समस्याओं का समाधान भी आपके हाथ में आ जाएगा। ये ए, ये बी और ये सी। ये ए हम है, कल्पना कर लीजिए, और एक परिचित हमारे साथ में है, कोई रिश्तेदार या नियर डियर जो भी, और ये भी हमारे परिचित ही हैं, हमारे सर्कल में ही हैं, पर इस वक्त ये मौजूद नहीं है हमारे साथ प्रैक्टिकल में। तो दो जन जब हम मिलते हैं आपस में, हम ये नहीं कह सकते कि ये काम खाली महिलाओं का है, भाई लोग भी बराबर साझेदारी में हैं। हाँ, तो दोनों पा-, दोनों पार्टियों को ध्यान से सुनना है। तो जब दो व्यक्ति आपस में मिलते हैं, हम लोग तीसरे की चर्चा करनी शुरू कर देते हैं जो हमारे साथ में नहीं है। तो जब आप तीसरे व्यक्ति की बुराई, निंदा या चुगली करना शुरू करते हैं, तब देखिए क्या असर होता है। हम सब अपने सिर पर अपने कर्मों की गठरी लिए घूम रहे हैं। अदृश्य गठरी हमारे सर पर है। जब हम अच्छे कर्म करते हैं, अच्छे विचार रखते हैं, वाणी अच्छी, व्यवहार अच्छा, तो हमारे खाते में अच्छे कर्म जमा होते जाते हैं। और जब हम किसी का गलत सोचते हैं, बोलते हैं या करते हैं, तो हमारे खाते में गलत कर्मों का खाता हमारे खाते में जमा होता जाता है। अब जरा सा देखिए, जब आपने जो व्यक्ति उपस्थित नहीं है उसका खाली नाम लिया है और शुरू किया है निंदा करना, आपका कनेक्शन इसके साथ जुड़ गया। तुरंत उसी क्षण आपने नाम निकाला, बोलना शुरू किया, जैसे हमने नंबर दबाए कनेक्शन मोबाइल का पहुंच जाता है, उसी तरह कनेक्शन शुरू हो गया। आपने बुराई करने शुरू की, इसके खाते से डस्टर देना, इसके खाते से जो कर्म इसने जमा कर रखे थे आपके खाते में जमा होते जाते हैं और यहाँ से निकलते जाते हैं।
चीजें समझ में आ रही है क्या? तत्क्षण, और बहुत फास्ट फास्ट होता है ये काम। और यदि हम कहते हैं कि हम तो चुपचाप सुन रहे थे, बोल नहीं रहे थे, बुराई तो ये कर रहा था, हम सुन रहे थे, पर जितना रस लेके आप सुन रहे थे, ये खाते में आपके भी उतना ही बढ़ता जाएगा। जो ये कर्म इसने जमा कर रखे हैं, उस कर्मों से ये तन का रोग भोगता, धन की हानि भोगता, रोग शोक पतन भोगता, वो सारे आपके खाते में चले जाते हैं। और मनुष्य का स्वभाव है कि यदि हम प्रशंसा करते हैं तो बड़ा चढ़ा के करते हैं, और निंदा करते हैं तो थोड़ा सा मिर्च मसाला डाल के करते हैं, है ना। तो जो ही आपने बढ़ा चढ़ा कर करना शुरू किया, ध्यान से देखना आपको, ये जो आपके अच्छे कर्म हैं ये उसके खाते में ट्रांसफर। जो ही निंदा करनी शुरू की उसके कर्म आपके खाते में, और जब आपने बढ़ा चढ़ा कर बोलना शुरू किया, बुराई करना शुरू की, आपके अच्छे कर्म उसके खाते में। आप कई बार हमको कई लोग आके कहते हैं कि जैसे हम लोग का कहना कि जो आप देते हैं वही चीजें आपके पास वापस लौट कर आती है। तो कई व्यक्तियों को आप समाज में देखते होंगे कि बहुत गलत काम कर रहे हैं, फिर भी सुख भोग रहे हैं। ये प्रश्न हमारे पास आता है कि गए गलत काम करके भी वो लोग सुख भोग रहे हैं, उसका रीजन क्या है? जो गलत काम कर रहे हैं उनकी बुराई अच्छे लोग बहुत अधिक तादाद में कर देते हैं। जो अच्छे लोग हैं वो गलत लोगों की बुराई इतनी ज़्यादा कर देते हैं कि उनके गलत कर्म सारे हमारे खाते में आ जाते हैं और हमारे अच्छे कर्म वहाँ ट्रांसफर हो जाते हैं, इसलिए वो सुख भोगते हैं। समझा क्या? आपको जवाब देना होगा, चीजें भीतर जा रही है क्या? हाथ उठाकर। हाँ, तो जो ही आपने बड़ा चढ़ा कर बोलना शुरू किया, आपके जो अच्छे कर्म है उसके खाते में गए, और जो ही बुराई शुरू की उसके कर्म आपके खाते में डिपॉजिट होना शुरू हो गए और आपको वो चीजें भोगनी पड़ेगी। और किन चीजों से हम भोगते हैं? तन से, मन से, धन के। इन तीन चीजों के माध्यम से हम, एक आपने बुराई की, आपके तन पर असर, आपके मन पर असर, आपके धन पर असर तुरंत आता है, तुरंत आता है, तुरंत आता है। और विशेष अंडरलाइन के साथ कि मात पिता गुरु संतों की तो गलती से भी बुराई मत कीजिए। यदि किसी से सुनते भी हैं तो इतना ही जवाब देना कि आखिर में माता पिता हैं वो, हमें कुछ नहीं बोलना है, कर्म उनके खाते से हमें लेना नहीं है। ये चीजें समझी क्या? फिर भी सत्र के बाद 10 मिनट का समय बचा के रखेंगे कि जो भी प्रश्न प्रश्न आपके भीतर है उसका उत्तर हम दे सकें।
है ना। इस विषय को ये पूरा कवर हो गया क्या? हाँ, तो सोच लिया। अभी आप सोच लीजिए, कोई भी समस्या यदि सामने आपकी है, कोई तकलीफ परेशानी है, तो सिर्फ आपको अपने आप से प्रश्न करना है कि क्या मैं किसी की बुराई कर रही हूँ क्या, जो मेरे खाते में चीज़ चल रही है और मैं भोग रही हूँ। हाँ, तो निंदा चुगली बुराई इसी क्षण से छोड़ दीजिए। दादी के दरबार में रानी सती प्रचार समिति वालों ने बहुत सुंदर आपको अपॉर्चुनिटी दी है, मौका दिया है कि यहीं की यहीं जो आपकी आदत है वो छोड़ कर जाइए, दादी संभालेगी इसे। नारायण नारायण नारायण। Very nice.